तो आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है छत्तीसगढ़ में cg vyapam में जो है काफ़ी महत्वपूर्ण जो है भर्ती निकल कर आ रहा है। सहकारिता विभाग में 3000 पोस्ट जो है अकेले। जी हाँ, आप सभी को बताना चाहता हूँ छत्तीसगढ़ में आज तक के जो है कभी भी 3000 पोस्ट जो है सहकारिता विभाग में निकल कर नहीं आया है। यह पहली बार है जब आप सभी स्टूडेंट के लिए इतने ज़्यादा हाई लेवल पोस्ट जो है देखने को मिल रहा है। तो जो भी स्टूडेंट जो छत्तीसगढ़ में cg vyapam की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परी-, भर्ती परीक्षा कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, सहकारिता विभाग भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं। और जितना हो सके उतना जो है आप अच्छे से मेहनत कीजिए, आप अच्छे से तैयारी कीजिए, आपका सिलेक्शन जो है डेफिनेटली जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग के 3000 पोस्ट हैं। अगर हम बात करें तो 3000 पोस्ट में आपके अकेले 1700 पोस्ट जो है समिति प्रबंधक के होंगे और दो हज़ार अंठावन पोस्ट जो आपके हर 5 समितियों में जो है एक सुपरवाइज़र का जो है होने वाला है। तो यदि आप सहकारिता विभाग भर्ती परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर लेते हैं, आपका सिलेक्शन ज़रूर हो पाएगा, क्योंकि ये सरकारी नौकरी है। और आप लोगों को पता ही है कि सरकारी नौकरी, सरकारी भर्ती की जो है बात ही अलग होता है और सैलरी भी आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। अगर हम बात करें सैलरी की, आखिरकार वेतन आपको कितना मिलेगा, तो इसमें वेतन आपको जो है 15,000 रुपये से लेकर 40,000 रुपये तक आपको जो है प्रत्येक माह जो है सैलरी मिलेगा। और धीरे-धीरे ये सैलरी आपका जो इंक्रीज़ होता जाएगा, धीरे-धीरे ये सैलरी आपका जो है बढ़ता जाएगा। सैलरी जो है बिल्कुल भी कम होने का नाम नहीं लेगा, सैलरी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। सैलरी जो है धीरे-धीरे ही आपका इंक्रीज़ होता जाता है। तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट के लिए जो है, सभी युवाओं के लिए जो है ये काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण जो है जानकारी हैं, खुशखबरी हैं। और जितना ज़्यादा आप तैयारी करेंगे, जितना ज़्यादा आप चीज़ों को समझेंगे, जितना ज़्यादा आप हो सके नॉलेज जो ज्ञान होता है उ-, उसको ग्रहण करेंगे, उतने ज़्यादा आपको सक्सेस मिलेगा, उतनी ज़्यादा कामयाबियाँ मिलेगी। और जब भी हम किसी भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपरेशंस करते हैं, मेहनत करते हैं, भले ही हमें कामयाबियाँ उस टाइम ना मिले, भले ही हमें सक्सेस ना मिले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारा मेहनत ख़राब हो गया। हमारा मेहनत ख़राब नहीं होता। हम पढ़ाई करते हैं तो हम चीज़ों के बारे में जानते हैं, सीखते हैं, हमें वो रियलाइजेशंस होता है, हमें एक्सपीरियंस होता है। और सफलताएं तो यही बोलता है कि तुम्हें बार बार ठोकर मिलेगा। कई बार तुम एग्ज़ाम्स में जो है असफल हो गए, कई बार तुम एग्ज़ाम्स में फ़ेल हो गए, लेकिन उन फेलियर को भी आपको जो है अपनाना है, तब जाके कहीं सक्सेस, तब जाके कहीं कामयाबियाँ, तब जाके कहीं वो प्रसिद्धि जो है हमें मिल पाता है। अगर आपको कामयाबी चाहिए, अगर आपको सक्सेस चाहिए, अगर आपको प्रसिद्धि चाहिए, तो उसके, इसके लिए जो है आपको हर एक रोज़ जो है मेहनत करना होगा। और जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप तैयारी करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, आपको उतने ही ज़्यादा बेस्ट है, उतने ही ज़्यादा बेहतर रिजल्ट जो आप लोगों को मिलने वाला है। तो आपको यही मैं बोलना चाहता हूँ कि तीन हज़ार पोस्ट आप सभी के स्टूडेंट के लिए सहकारिता विभाग में, जो आपकी ज़िंदगी को जो है पूरी तरह से बदल कर रख देगा। क्योंकि ये मौके जो होते हैं ना, ये जो अपॉर्चुनिटीज़ होते हैं भर्ती परीक्षा गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी के, ये मौके अपॉर्चुनिटीज़ आपको ज़िंदगी में जो है बार बार नहीं मिलेगा, एक ही बार मिलता है। अगर आप ये सोचोगे कि यार बाद में तैयारी कर लूँगा, बाद में ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, कुछ नहीं कर पाओगे। जब आप बाद में आज के काम को आज ही कर लो, बल्कि मैं तो बोलता हूँ कल का काम भी आज ही कर लो, क्योंकि समय आपको कभी नहीं मिलेगा। अभी तक आपने जब पहली क्लास में थे, आज ट्वेल्थ पास आउट कर लिया, कॉलेज कंप्लीट कर लिया, देखते ही देखते पूरा सब चीज़ बीत गया, लेकिन क्या वो समय वापस आ सका? नहीं। और क्या अभी तक आपकी ज़िंदगी में कुछ परिवर्तन आए हैं? आपकी ज़िंदगी में कोई बदलाव आए हैं? जी नहीं, कोई भी बदलाव नहीं आया। इसलिए चीज़ों को समझना है, चीज़ों को जानना, एनालिसिस करना, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जितना ज़्यादा आप चीज़ों को समझेंगे, जानेंगे, गहन अध्ययन करेंगे, उतने ही ज़्यादा आप लोगों के लिए बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा आपको जो है बेहतर कामयाबी, बेहतर सक्सेस, बेहतर प्रसिद्धि आपको जो है मिलने वाला है। तो सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जितना ज़्यादा आप तैयारी करेंगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, सक्सेस भी आपको उतनी ही ज़्यादा मिल पाएगी, कामयाबियाँ भी उतनी ही ज़्यादा आपको मिल पाएगा। तो सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है निकल कर आने वाला है। तो इसलिए आपको यही मैं बोलना चाहता हूँ, यही सलाह देना चाहता हूँ, आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अपने पास्ट को भूल जाओ, फ्यूचर के बारे में भी मत सोचो और अपने मन को जितना हो सके जो प्रेजेंट चल रहा है, वर्तमान क्षण, उस पर जो है केंद्रित करो, उस पर जो है फोकस करो। जब आप अपना प्रेजेंट पर फोकस करोगे ना, तो आपका फ्यूचर जो है ज़रूर ब्राइट होगा। आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो खाली अपने पास्ट के बारे में सोच सोच कर जो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, या फिर अपने फ्यूचर के बारे में कि मेरा भविष्य क्या होगा, आने वाला समय क्या होगा। हम भविष्य को तो बदल पास्ट को बदल नहीं सकते, लेकिन हम अपना आने वाले कल को, अपने भविष्य को, अपने फ्यूचर को बदल सकते हैं। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब हम अपने प्रेजेंट पर जो समय चल रहा है वर्तमान, अगर उस पर हम एफर्ट लगाएंगे, अगर हम प्रेजेंट वर्तमान पर जो है अगर हम मेहनत करेंगे, तभी हमारे फ्यूचर जो है बदल पाएगा, तभी हमें कामयाबियाँ जो है मिल पाएगा। वरना किसी भी तरह से हमें कामयाबी, किसी भी तरह से प्रसिद्धि, किसी भी तरह से सक्सेस कुछ भी नहीं मिल पाएगा। जो हमारे पास है वो भी हमसे छीन जाएगा। <clears throat> इसलिए बोलता हूँ काम करना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है। <clears throat> आपके पास कितना भी पैसा क्यों ना हो, अगर आप काम कर, अगर आप काम नहीं करोगे ना तो आपके सभी पैसे जो है ख़त्म हो जाएंगे, कुछ भी मतलब नहीं होगा। इसलिए काम करना ज़रूरी होता है। का, काम करो और आलस्यपन को त्याग दो। काफ़ी लोग सोचते हैं यार बहुत काम कर लिया, अभी तो मुझे सोना है, मुझे आराम करना है। नहीं, आपको मेहनत करना है, क्योंकि यही वो दौर है, यही जो समय है। अगर इस टाइम भी अगर तुम आराम कर, काम करने की उम्र में अगर आराम करोगे तो आगे चलकर तुम्हें आराम करने की उम्र में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा और उस दिन आपके पास बिल्कुल समय नहीं होगा। तो उस दिन क्या बोलोगे आप अपने आप को? उस दिन भी क्या यही बोलोगे, काश यार मैंने पहले मेहनत कर लिया होता, मैंने पहले तैयारी कर लिया होता तो आज ये दिन न देखना पड़ता। अफसोस की ज़िंदगी मत जियो। एक बार जो समय बीत जाता है वह समय जो है बिल्कुल भी कभी भी वापस नहीं आता। इसलिए बीते हुए कल के बारे में मत सोचो, आने वाले कल के बारे में सोचो। तुम अपना फ्यूचर जो है बदल सकते हो, तुम्हारा भविष्य क्या होगा ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप क्या करेंगे, क्या बन सकते हैं, क्या नहीं बन सकते हैं, ये सब कुछ आपके ऊपर, आपके थिंकिंग प्रोसेस के ऊपर, आपके थॉट प्रोसेस के ऊपर ही डिपेंड करता है। इसलिए बोलता हूँ आप अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे से मेहनत कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके उतना मेहनत कीजिए, उतना तैयारी कीजिए। ज़िंदगी आज नहीं तो कल, कामयाबियाँ जो है आज नहीं तो कल जो है आपको डेफिनेटली ज़रूर मिल पाएगा। बस उस कामयाबी को पाने के लिए, उस शोहरत को पाने के लिए हमें लगातार काम पर लगे रहना है। सो आई होप वीडियो सब अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करके रख लीजिए एंड वीडियोस को शेयर कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में।